नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, RASHTRIYA SHIKSHA UNIVERSITY में assistant professor, associate professor and professor का बहुत सारा vacancy निकला है। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है RASHTRIYA RAKSHA UNIVERSITY का ऑफिशियल नोटिफिकेशन और ये एक नेशनल इम्पोर्टेंस इंस्टीट्यूट है जो हमारे गुजरात में लोकेटेड है। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है RASHTRIYA SHIKSHA UNIVERSITY India's premier public university in domain of national security and policing. तो यहाँ आपको मिल जाएगा professor, associate professor, assistant professor का vacancy. और जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, we are looking for qualified, committed and the experience faculty for the engineering subject related to computer science and engineering, digital forensic, engineering math, cyber security, artificial intelligence and machine learning. ये सारे के सारे सब्जेक्ट में उनको professor, associate professor and assistant professor चाहिए। और इसका लोकेशन क्या है, गुजरात का गांधीनगर कैंपस में। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, M Tech या B Tech होना चाहिए Computer Science में और उसके साथ साथ Ph.D होना बहुत ज़रूरी है Computer Science में या Information Science में। देन आप यहाँ देख सकते हो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में वही चीज़ मेंशन किया गया है। और इसके साथ साथ देखिए थर्ड नंबर पे यहाँ एक चीज़ मेंशन किया गया है, a minimum 5 years of post PhD teaching and a research experience in a university, college और national level institution for assistant professor. Then 10 साल से 15 साल चाहिए किसके लिए ना, एसोसिएट एंड प्रोफेसर के लिए। 5 साल assistant professor, 10 से 15 साल associate professor and professor के लिए। बाकी सारे के सारे जो छोटा मोटा चीज़ मेंशन किया गया है, आप चाहो तो इसको थोड़ा देख सकते हो। देन रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में थोड़ा मेंशन किया गया है, आपको teaching करना है वहाँ। देन मोड ऑफ एप्लीकेशन यहाँ देख सकते हो, ये मोड ऑफ एप्लीकेशन में यहाँ मेंशन किया गया है, interested candidate must submit their CV along with the teaching application form available on the RRU website. तो वेबसाइट में आप जाकर जब देखोगे आपको वहाँ एक application form मिलेगा। इसी के साथ साथ आपका जो अपडेटेड रिज्यूमे है, अपडेटेड CV है, इसको अटैच करके यहाँ देखिए एक मेल आईडी दिया गया है, इस मेल आईडी पर आपको भेजना है। कब तक ना, थर्टी फर्स्ट जुलाई 2021 है इसका लास्ट डेट। और इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर सिर्फ इंटरव्यू है और ये ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। यहाँ मेंशन किया गया है, आप देख सकते हो। The shortlisted candidate will be called for the interviews online or offline as per the prevailing the COVID-19 situation. तो सिचुएशन को देखकर जैसे भी हो सकता है आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन बुलाया जा सकता है। और ये कब तक होगा ना, फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त, ठीक है। तो ये था इसका डिटेल्स। आप जो भी इंटरेस्टेड हो आप चाहो तो यहाँ अप्लाई कर सकते हो। और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जाकर विजिट कर सकते हो। और ज़रूर इसका जो यूनिवर्सिटी का पेज है आप थोड़ा इस विजिट कर लेना, तो आपके लिए थोड़ा अच्छा रहेगा। तो ये था इसका डिटेल्स। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.